ओके, तो यहाँ तक आप लोगों को क्लियर हुआ है? मैं सॉरी ज्यादा पूछ नहीं पा रहा आपको बार बार बीच में, अपन फ्लो में चले जा रहे हैं। तो क्या यहाँ तक क्लियर है आप लोगों को?
Yes sir.
किसी को अगर कोई दिक्कत है इसमें कि आप कैसे इक्वेशंस बना रहे हो, कैसे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डायरेक्शंस में ये सारे पैरामीटर्स लिख रहे हो, तो ये पूछ लो, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। अगर ये आ गया तो बाकी सारे काम हो जाएँगे, उसमें फिर कोई बात बचती नहीं है उसके बाद की। तो, तो अगर ये समझ में आ गया है तो बाकी सारे काम भी हो जाएँगे। क्लियर है ना सभी को यहाँ तक? Yes no?
Yes sir.
Okay, और हर्षिल के अलावा बाकी लोगों को? आदित्य, कृपा, निष्ठा, ओके कृपा, ओके ओके आदित्य, ठीक है। चलिए सो आगे बढ़ते हैं। बस ये लास्ट बात अपने को, अ, इसमें करनी है कि ये अगर डाउनवर्ड प्रोजेक्शन होगा तो क्या होगा। अब आप बहुत अच्छे से समझ चुके हैं डाउनवर्ड में क्या चेंज हो जाएगा। डाउनवर्ड में जो इनिशियल ये स्पीड वाई डायरेक्शन में है, इसमें एक माइनस साइन लगा दीजिए, सब खत्म। क्योंकि अब जो इसकी इनिशियल स्पीड आएगी वो ऐसे आएगी, इस तरीके से फेंक रहे हैं, तो जो कंपोनेंट आएगा यू वाई वो इस डायरेक्शन में आएगा। अगर आप ऊपर को पॉजिटिव लेके चल रहे हो तो इस वेलोसिटी को नेगेटिव एक साइन लगा दीजिए, बाकी सब कुछ सेम रहने वाला है, एज it is आप अपना आंसर बता सकते हैं। तो आप जल्दी से इसको बना देते हैं कि अगर सी अपन बात करें, यहाँ पे डाउनवर्ड प्रोजेक्शन है, तो डाउनवर्ड प्रोजेक्शन में क्या हो जाएगा कि इस तरीके से इसको फेंका जाएगा, ये यहाँ के यहाँ के गिरेगा। अच्छा, ये बात ध्यान रखना कि ये स्ट्रेट लाइन में नहीं चलता है, ऐसा नहीं कि आपने यहाँ से इसको फेंका तो ये स्ट्रेट लाइन में यहाँ जाके गिरेगा, ऐसा नहीं होता। ऐसा क्यों नहीं होता? क्योंकि ग्रेविटी लगातार इसको नीचे खींच रही है, तो इसका जो पाथ है वो स्ट्रेट लाइन से चेंज होकर ऐसा पैराबोलिक पाथ बनता है ऐसा। ठीक है, तो वही हाइट एच यू एंगल ये थीटा है, तो इस तरफ आप you cos theta कर लीजिए, this is u x u cos theta, इस डायरेक्शन में हो जाएगा u y u sine theta. H हो गया, जी नीचे लग ही रहा है। इस बार आप चाहें तो एक्स को उधर ले लीजिए, वाई को नीचे की तरफ ले लीजिए, क्योंकि सारा मोशन नीचे ही है तो वाई को नीचे पॉजिटिव ले लेते हैं। तो you x जो आप लिखेंगे वो हो जाएगा you cos theta के बराबर, यू वाई जो लिखेंगे you sine theta के बराबर, पॉजिटिव क्योंकि वाई को नीचे पॉजिटिव लिया है। ए एक्स जीरो होता है, ए वाई पॉजिटिव जी हो जाएगा, S x is equal to range जो यहाँ से यहाँ तक हुई है, S y is equal to height, वो भी पॉजिटिव क्योंकि डाउनवर्ड पॉजिटिव ले रखा है, तो डिस्प्लेसमेंट, जी, इनिशियल वेलोसिटी सब नीचे ही है, सब पॉजिटिव लिखे जाएँगे। और टाइम पीरियड वही आपका, यहाँ भी टी है, इधर भी टोटल टाइम पीरियड टी है। ये आपने बना लिया, इक्वेशंस लगानी आपको आती हैं, S equal to U T plus half A T square, V equal to U plus A T, लगाओ अपने आंसर बताओ। बहुत आसान से यहाँ पे आप सारे काम कर सकते हैं, ठीक है। जो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट इसमें अपना आता है वो कॉन्सेप्ट आता है अपना द इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी। दाना लगाएँ, equation of trajectory, equation of trajectory ये क्या है भैया? ट्रेजेक्टरी किसे कहते हैं? पहली बात तो ट्रेजेक्टरी होता है path followed by the particle, path followed by the particle, इसको कहते हैं trajectory. This is the trajectory कि वो कैसा पाथ फॉलो कर रहा है। अगर कोई सर्कल पे चल रहा है तो हम बोलेंगे कि इसकी जो ट्रेजेक्टरी है वो एक सर्कल है। अगर कोई स्ट्रेट लाइन पे चल रहा है तो हम बोलेंगे इसकी जो ट्रेजेक्टरी है वो एक स्ट्रेट लाइन है। तो ये जो प्रोजेक्टाइल वाला मोशन है, ये ऐसा मोशन, ये पाथ कैसा है ये हमें यहाँ पे देखना है। ये जो पाथ इसने फॉलो किया, इस तरह के कर्व वाला पाथ है, ये पाथ कैसा है ये अपन यहाँ पे देखना चाहते हैं, ठीक है। तो ट्रेजेक्टरी निकालने का जो, आ, रूल है या जो इसका पीछे का फंडा है वो क्या है कि आप टाइम को यहाँ से हटा दो। जो भी आप इक्वेशन बनाना चाहते हो उस इक्वेशन में से टाइम को एलिमिनेट करो। इक्वेशन आप लेके आओ, equation in y and x, y और एक्स में इक्वेशन लाओ, तभी तो आप बोल पाओगे। जैसे अगर मैं यहाँ ग्राफ बनाऊँ, अगर मैं ग्राफ बनाऊँ तो इधर एक्स एक्सिस है, इधर वाई एक्सिस है। अब इस ग्राफ पे तो आप बोल पाएँगे कि भैया ये एक स्ट्रेट लाइन है या ये एक सर्कल है या ये जो भी पाथ है वो क्या है, वो इस ग्राफ पे ही तो बोल पाएँगे। और ग्राफ पे कब, जब y और x का आपको रिलेशन पता होगा तो आप बता पाएँगे कि ये कैसा मोशन है या कैसा एक, आ, पाथ है। तो हमें इस पूरी इक्वेशन को y और x में कन्वर्ट करना है। अब इक्वेशन को कैसे कन्वर्ट करें y x में, तो आसान सी बात है, देखिए u, इनिशियल स्पीड, थीटा, सारी बातें हम जानते हैं, करते हैं इतनी देर से। अब मैं मानता हूं कि किसी भी टाइम पे ये इस जगह पे है जिसका coordinate is x comma y, x comma y coordinate पे ये पार्टिकल पहुँच गया at time t, t equal to zero पे ऐसे शुरू हुआ था। किसी भी जनरल टाइम टी पे किसी general position x comma y पे ये है, ठीक है। वो हमें निकालना है कि एक्स कॉमा वाई कितना होगा। तो अब कैसे निकालें, तो फिर से वही एक्स और वाई अपने को करना है, अपन जानते ही हैं यही इसका फंडा है basic, u cos theta, this is u sin theta. इतनी बार कर लो, इतनी बार कर लो कि आपको रट जाए बिल्कुल कि हमेशा जैसे क्वेश्चन देखा रहे u cos theta u sin theta करो, ए एक्स जीरो करो, ए वाई को आप जी के बराबर कर दो डाउनवर्ड पॉजिटिव, या अप माइनस जी कर लो, चलो अपवर्ड पॉजिटिव ले लेते हैं, अपवर्ड पॉजिटिव लिया हुआ है वाई और एक्स।
इधर ले लो एस एक्स, ये एक्स के बराबर है, एस वाई ये वाई के बराबर है। क्यों ऐसा? क्योंकि जब ये इस पॉइंट पे है तो यहाँ डिस्प्लेसमेंट कितना है, जो इसका एक्स कोऑर्डिनेट है वही तो इसका डिस्प्लेसमेंट होगा, और ऊपर के डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट कितना है, जो इसका वाई कोऑर्डिनेट है वही तो इसका डिस्प्लेसमेंट होगा। आपने इसको ओरिजिन से प्रोजेक्ट किया ऐसा मान सकते हैं, प्रोजेक्शन फ्रॉम ओरिजिन। ये एक्स एक्सिस मान लीजिए, ये वाई एक्सिस मान लीजिए, ओरिजिन से उसको प्रोजेक्ट कर दिया आपने, तो ये डिस्प्लेसमेंट हो गई। और हमें पता है कि टाइम यहाँ पे कितना का है, टी टाइम की बात हो रही है, किसी भी टाइम टी पे यहाँ पे बात हो रही है। तो इक्वेशन लिखते हैं, एक्स डायरेक्शन का डिस्प्लेसमेंट लिखूँगा तो लिखूँगा S x equal to U x into t plus half a x into t square. यहाँ से मिलेगा x equal to u cos theta into t, क्योंकि ये तो होता है जीरो। एक इक्वेशन ये आ गई। दूसरी इक्वेशन अगर मैं लिखूँगा वाई डायरेक्शन की तो वाई लिखूँगा u y into t plus half a y into t square. यहाँ से लिखेंगे तो लिखेंगे y is equal to u sine theta into t minus half g t square. Minus क्यों आया? क्योंकि एक्सेलरेशन इज माइनस जी, हमने ऊपर पॉजिटिव ले रखा है, जी नीचे की तरफ है, एक्सेलरेशन इज माइनस जी। ये आ गई दूसरी इक्वेशन। अब मैंने बताया कि अपने को इन दोनों से टी को एलिमिनेट करना है, एलिमिनेट टाइम टी। तो टी कैसे एलिमिनेट करें? तो मैं यहाँ से टी को लिख सकता हूँ x by u cos theta, this is t from this equation. इसको मैं यहाँ सब्स्टिट्यूट कर देता हूँ, तो सब्स्टिट्यूट जब करूँगा तो लिखूँगा y is equal to u sin theta into t की जगह डालूँगा, देखो x by u cos theta minus half g t की जगह फिर से डाल दिया x by u cos theta का स्क्वायर, टाइम का स्क्वायर था तो इसका भी स्क्वायर हो गया। तो यहाँ से मिलेगा y is equal to, देखिए <clears throat> u से u cancel, sin by cos, sin by cos is 10, so x tan theta minus g x square by 2 u square cos square theta. ये आपको मिल गई इक्वेशन, है ना। कुछ नहीं किया, यहाँ स्क्वायर किया, यहाँ स्क्वायर स्क्वायर हो गया, तो जी एक्स स्क्वायर ऊपर है, two u square cos square theta नीचे है, ये मैंने यहाँ पर लिख दिया। This is the equation of trajectory, this is the equation of trajectory जो हमें देखनी है। ठीक है, मिल गया आराम से। और अब यहाँ इक्वेशन को ध्यान से देखें तो ये इक्वेशन कैसी है, y यहाँ x की पावर 1 है या x की पावर 2 है, तो जो मैक्सिमम पावर यहाँ बन रही है वो बन रही है x की पावर 2। Y अगर फंक्शन है x स्क्वायर का, मतलब ये जो पाथ बनता है कैसा बनता है, पैराबोला पाथ बनता है। ओके, तो अपना यहाँ पे क्लियर हो गई बात कि ये जो पूरा पाथ बनता है ये पाथ कैसा होता है, this is a parabolic path. ठीक है, so this is a equation of a parabola.
इसका मतलब the path of a projectile, the path of a projectile is a parabola. Path of a projectile is a parabola. अब वो कोई सा भी आप प्रोजेक्टाइल ले लीजिए, आपने जितने प्रोजेक्टाइल पढ़ लिए ना, आप चाहे ये ले लो, आप चाहे ये वाला प्रोजेक्टाइल ले लो, आप चाहे इस वाला जो ये प्रोजेक्टाइल था ये ले लो, या फिर जो अपन ने सिंपल पढ़ा ये ले लो, कोई भी प्रोजेक्टाइल ले लो, सारे पाथ कैसे हैं, सारे ही पैराबोलिक पाथ हैं, उसमें कोई चिंता वाली बात नहीं है। These all paths are parabolic paths, ये अपने को यहाँ पे ध्यान रखना है। So this is the equation of trajectory. ये इक्वेशन भी अपने को ध्यान रहे तो अच्छा है, क्योंकि कई बार क्वेश्चन इस पे बेस्ड भी पूछ लेता है, इस इक्वेशन पे बेस्ड क्वेश्चन आ जाते हैं। जैसे क्वेश्चन अपन करते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन क्या है देखो, क्वेश्चन is, just minute, मैं क्वेश्चन यहाँ से डेटा यहीं से ले लेता हूँ ताकि गड़बड़ ना हो डेटा में। ओके, सो क्वेश्चन आपसे पूछा गया, a particle is thrown at 10 meter per second, ठीक है, इनिशियल स्पीड दे रखी है आपको 10 meter per second, such that it just passes through a 4 meter tall building, ठीक है, क्या हुआ, just passes through a 4 meter tall building which is at a horizontal distance of 3 meter, which is at a horizontal distance of 3 meters from the point of projection, from the point of projection. तो पूछा गया आपसे find the angle of projection, find the angle of projection. अब ये काम कहाँ आता है प्रैक्टिकली, अगर आप इसका काम देखो ना, तो मान लो आप, अ, वॉर फ्रंट पे हो, लड़ाई वड़ाई चल रही है, ठीक है, let's say border पे लड़ाई चल रही है। अब वहाँ पे आप अगर एक तोप आपके पास है और आप उस तोप से फायर करना चाहते हो एक शेल, और वो शेल ऐसा जाना चाहिए कि वो जाके लगना चाहिए एनिमी जो यहाँ बंकर बना हुआ है उस पर। तो अगर ये एनिमी बंकर की आपको अगर यहाँ से डिस्टेंस पता है कि ये इतने डिस्टेंस पे है, लेट्स से एक्स डिस्टेंस पे है और ये वाई हाइट पे है, जहाँ पे आपने तोप अपनी रखी हुई है वहाँ से ये तोप थोड़ी यहाँ पे बना लेते हैं, दिस इज द तोप, यहाँ से एक शेल आप फायर कर रहे हैं इस डायरेक्शन में, तो ये जो है यहाँ जाके हिट करना चाहिए एक्स और वाई डिस्टेंस पे। तो आपको पता होना चाहिए ना कि आप इसको कितने एंगल पे, कितने एंगल पे आप इसको तोप के आ, उसको बैरल को रखें कि वो फाइनली जाके अपने पाथ पे, अपने टारगेट पे स्ट्राइक कर सके। इसकी स्पीड जो भी है वो तोप के अकॉर्डिंग फिक्स है कि इतनी स्पीड से फायर करेगा, लेकिन किस एंगल पे फायर करेगा वो तो हम चेंज कर सकते हैं, और उसी के अकॉर्डिंग हम देखेंगे कि ये हमारा टारगेट है, इस टारगेट पे जाके ये लगना चाहिए। तो ये चीजें यहाँ पे देखी जाती हैं, ये इसका प्रैक्टिकल पर्पस है। अब ऐसे ही जैसे आप, आ, आपने कभी बैडमिंटन अगर देखा है या खेला है तो बैडमिंटन में क्या होता है, बीच में नेट बनी हुई होती है, है ना। अगर बीच में नेट है बैडमिंटन की तो मैं यहाँ पे नेट बना देता हूँ, ये यहाँ पे इस तरीके से नेट है अंदर की तरफ, ऐसी पूरी नेट बनी हुई है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ जो बंदा है वो जब इस शटल को हिट करता है, तो जब हिट कर रहा है तो वो शटल किस एंगल पे हिट करे कि वो यहाँ से क्रॉस करके इस तरफ जाए, ये भी तो प्रोजेक्टाइल MOTION है। अगर वो उसका एंगल इसके अकॉर्डिंग नहीं है तो वो नेट पे हिट कर देगा या उसको नीचे हिट कर देगा तो पॉइंट लूज कर देगा। तो ये सारी बातें अपने दिमाग में रहती हैं। अपन ये आप फिजिक्स में आप पढ़ रहे हो, फिजिक्स बनती किससे, ऑब्जर्वेशन से, तो ये बातें हमारे दिमाग में ऑलरेडी रहती हैं। हम कितने एंगल पे फेंकेंगे कि उसके हाथ में चली जाएगी। जब आप पास कर रहे हो, मान लीजिए कोई बॉल पास कर रहे हो अपने दोस्त को, तो आप पूरा अपने दिमाग में कैलकुलेशन कर लेते हो, बैकग्राउंड में कैलकुलेशन हो जाती है कि मैं इतनी स्पीड से फेंकूँगा, इस एंगल पे फेंकूँगा तो वो वहाँ जाके गिर जाएगी। तो ये आप में अभी एम्बेडेड हो चुका है, लेकिन अगर आप मैथमेटिकली इसको देखें तो इस तरीके से यहाँ पे यूज होता है, ये इसके फॉर्मुलाज बनते हैं। तो बस अपने को ये देखना है कि अब यहाँ जो क्वेश्चन कह रहा है वो क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि इनिशियल स्पीड प्रोजेक्शन की दे रखी है, it just passes through a 4 metre tall building. Just passes, just passes मतलब अगर यहाँ पे एक बिल्डिंग है और यहाँ से अगर वो प्रोजेक्शन किया गया, जस्ट पासेस मतलब होता है कि वो ठीक यहाँ से इसको से टच करते हुए, ऑलमोस्ट टच करते हुए यहाँ के गिर रही है, ये इसका मतलब है जस्ट पासेस। तो उससे ऊपर से बस ऐसे ठीक ऊपर से निकल गई, बहुत ज्यादा गैप नहीं है उनके बीच में, ठीक ऊपर से वहाँ से वो निकल गई, ठीक है। और ये हाइट आपको दे रखी है 4 मीटर्स और ये डिस्टेंस आपको दे रखी है 3 मीटर्स। देखो यहाँ पे दे रखा है which is at a horizontal distance of 3 meter from the point of projection. Horizontal distance 3 meters आप यहाँ पे दे रखी है। पूछा है आपसे कि अगर ये स्पीड 10 है तो ये एंगल कितना होना चाहिए सच दैट ये हो सके, ये यहाँ से जस्ट क्रॉस कर सके। ये आपका क्वेश्चन। तो बस अपने को क्या करना है, अपने को प्रोजेक्शन को ओरिजिन मान लेना है, जहाँ से प्रोजेक्शन कर रहे हैं वो ओरिजिन है। अगर ये ओरिजिन है तो ये अपने को फॉर्मूला ध्यान है। यहाँ पे y क्या है, y is the vertical position, x is the horizontal position, theta calculate करना है, u दे रखा है, तो मैं इस इक्वेशन को यहाँ लिख लेता हूँ, y is equal to x tan theta minus gx square by 2u square cos square theta। ये फॉर्मूला है अपने पास। अगर ये फॉर्मूला है तो इसमें इस पोजीशन पे this is the x comma y, x कितना है यहाँ पे, तो यहाँ पे जो x दे रखा है आपको 3 दे रखा है, y कितना दे रखा है 4 दे रखा है। इन दोनों को पुट कर दो इस इक्वेशन में, तो y की जगह डाला 4, x की जगह डाला 3 tan theta minus g is 10, x की जगह डाला फिर से 3 स्क्वायर बाई 2 u की जगह डाला 10 cos स्क्वायर थीटा। ये आपके पास बन गई इक्वेशन। थोड़ा सा और मॉडिफाई करते हैं तो 3 tan थीटा माइनस यहाँ ऊपर ये 10 और एक 10 यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, ऊपर आ रहा है 9, नीचे आ रहा है 20, तो 9 बाई 20 ये बन गया। And 1 by cos square theta इसको लिखा जा सकता है सेक स्क्वायर थीटा, ठीक है, 1 by cos square theta sec square theta, and 1 plus tan square theta is sec square theta, तो इसको लिख सकता हूं मैं 1 प्लस tan स्क्वायर थीटा। देखो क्या किया, 1 by cos square theta is sec square theta and 1 plus tan square theta is sec square theta. तो मैंने basically 1 by cos square theta की जगह डाल दिया 1 plus tan square theta, ये यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दिया। अब आप देख पा रहे हैं ये पूरी जो इक्वेशन बन रही है, this equation is a quadratic in tan theta. यहाँ tan थीटा का स्क्वायर है, यहाँ tan थीटा है, बाकी सारे नंबर्स हैं। तो this is a quadratic in tan theta, this is a quadratic equation in tan theta. और इसको सॉल्व करेंगे, सॉल्व करेंगे तो अपने को tan थीटा की वैल्यू मिल जाएगी, थीटा की वैल्यू मिल जाएगी। तो ये पर्पस अपना यहाँ पे सॉल्व हो गया। अच्छा, इसको दूसरा तरीका क्या हो सकता है? लेट्स से आपको ये इक्वेशन याद नहीं है, अपने एग्जाम में आपको इक्वेशन याद नहीं है, अब दूसरा तरीका क्या है इसको सॉल्व करने का? दूसरा तरीका वो है जिससे आपने इक्वेशन डिराइव करी, और वो तरीका क्या था? U x U Y A x A Y, displacement in displacement in Y, लगाओ सॉल्व करो। इनिशियल स्पीड यहाँ पे वर्टिकल डायरेक्शन में u sin थीटा, यहाँ पे u cos थीटा, एक्सेलरेशन हम जानते हैं x 0, y में माइनस जी, अपवर्ड पॉजिटिव लेके चल लो। डिस्प्लेसमेंट x में दे रखा है 3, डिस्प्लेसमेंट y में दे रखा है 4। पुट करो, इक्वेशंस बनाओ, इक्वेशंस को सॉल्व करो, अपना आंसर बताओ। पर बात ये है कि इक्वेशन को सॉल्व करने में टाइम ज्यादा लग जाता है, इसलिए ये इक्वेशंस अगर अपने को याद है तो अपन आसानी से अपने क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। बस इतना सा इसमें मदद मिल जाती है अपने को। क्लियर है? तो जो इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी है, इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, अपने को ध्यान देनी चाहिए ये। अच्छा, इसी को और अनदर फॉर्म्स भी होते हैं, अनदर फॉर्म्स ऑफ।
Equation of trajectory, equation of trajectory क्या क्या और फॉर्म्स हो सकते हैं देखो। एक तो मैंने अभी आपको टेन स्क्वायर थीटा वाला बता ही दिया, तो उसको अपन क्या लिख सकते हैं, आपके पास इक्वेशन थी y is equal to x tan theta minus g x square by two u square cos square theta. एक तो ये आपके पास इक्वेशन है, इसमें मैंने कॉस स्क्वायर थीटा को ऊपर ला के लिख दिया क्या, one plus tan square theta minus g x square by two u square one plus tan square theta. तो एक तरीका इसका दूसरा ये हो सकता है लिखने का। अच्छा, और क्या तरीका हो सकता है? जो इसका तीसरा तरीका है वो रेंज के अपन उसमें लिख पाते हैं इसको रेंज के तरीके से। हम जानते हैं भैया रेंज का फॉर्मूला क्या होता है, रेंज का फॉर्मूला होता है u square sine two theta by g. This is the formula for range. Okay, sine two theta मतलब sine theta cos theta, two sine theta cos theta, वैसा कुछ है यहाँ पे। तो अपन इसको इस रेंज में कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं इस इक्वेशन को। तो मैं यहाँ लिखता हूँ इस इक्वेशन को x tan theta minus g x square by two u square cos square theta. इस पूरी इक्वेशन को मैं मल्टीप्लाई डिवाइड कर देता हूँ साइन थीटा और साइन थीटा से। मल्टीप्लाई डिवाइड किया साइन थीटा साइन थीटा से, तो देखो क्या मिलने वाला है यहाँ पे। यहाँ साइन थीटा है, यहाँ पे एक कॉस थीटा नीचे बन रहा है, एक कॉस थीटा कॉस स्क्वायर, एक कॉस यहाँ पे बचेगा। तो ये जो एक कॉस पे बच रहा है, एक साइन यहाँ पे, दोनों मिलकर होगा टेन। ओके भैया, यहाँ पे एक एक्स है, यहाँ एक एक्स टेन थीटा है, यहाँ भी एक्स टेन थीटा बन गया। मैं एक्स टेन थीटा को कॉमन ले सकता हूँ, तो आ गया एक्स टेन थीटा कॉमन। यहाँ से आया वन माइनस, इधर से आया g into x divided by two u square sine theta cos theta, ये बन गया आपके पास। फिर से बताता हूँ, एक कॉस थीटा एक साइन थीटा, दोनों मिलकर हो गए टेन थीटा। यहाँ से एक एक्स, तो एक्स टेन थीटा यहाँ भी है, एक्स टेन थीटा यहाँ भी बन रहा है, एक्स टेन थीटा कॉमन ले लिया तो यहाँ बचा वन। इधर से एक एक्स बच गया था, वो एक्स यहाँ दिख रहा है, नीचे एक कॉस थीटा बच गया था, वो कॉस थीटा बच रहा है, और ये साइन थीटा यहाँ आ गया, टू you square था, जी था, ये सारी बातें यहाँ पे आ गई। ठीक है, तो ये आपकी एक इक्वेशन बन गई। अगर थोड़ा सा इसको और मॉडिफाई करें तो this is x tan theta one minus g x by ये you square और two sine theta cos theta is nothing but sine two theta. देखो two sine theta cos theta is sine two theta, ये यहाँ लिख लिया। आपके पास इक्वेशन बनते हुए नजर आ गई होगी। देखो one minus x by r, क्योंकि आर का फॉर्मूला क्या था, u square sine two theta by g, u square sine two theta by g, one by r यहाँ पे बना हुआ है, तो यहाँ आ गया x by r. This is your another equation of trajectory. तो अगर रेंज की टर्म में आपके पास आ, दिया हुआ है फॉर्मूला या आपके पास इक्वेशन है, तो आप आराम से इस तरीके से भी इसको सॉल्व कर सकते हो। आसानी से यहाँ से अपन अपना आंसर बता पाएँगे इसको।
ठीक है, तो इस पे बेस्ड एक क्वेश्चन देख लेते हैं जल्दी से। क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, if a bullet is fired at 20 metre per second. मैं क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ, आप अपना डायग्राम बनाएँगे और डेटा साथ में लिखते रहेंगे। अब आपको डायग्राम बनाना और डेटा लिखना आना चाहिए। ठीक है, तो मैं क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ, if a bullet is fired at 20 metre per second, तो क्या दे दिया यहाँ पे, यू दे दिया आपको 20 metre per second, such that it should hit a bird which is sitting on a branch of a tree at a height of 5 meter. Bird को हिट करना चाहिए जो कि at a height of 5 meter है, तो 5 मीटर के हाइट पे एक बर्ड है। Okay, and the tree is 3 meter from the point of projection. Tree is 3 meters from the point of projection. Okay, तो बात समझ में आ गई। X 3 meters दे रखा है, Y 5 meters दे रखा है। ऐसी सिचुएशन है कि यहाँ से आप फायर कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ से किसी बुलेट को फायर कर रहे हैं आप, इधर बुलेट ऐसे जाएगी, ऐसे गिरेगी, इसके बीच में कहीं पे किसी पोजीशन पे ये 5 मीटर है, ये 3 मीटर है, और यहाँ पे एक बर्ड बैठी हुई है जिसको आपको हिट करना है। ठीक है, आगे क्या कह रहा है, given that the range of undisturbed particle is 7 meters, क्या बोल रखा है, given that range of undisturbed, undisturbed bullet is 7 meters, अगर यहाँ पे पंछी नहीं होता तो ये 7 मीटर तक इसकी रेंज होती, ऐसा यहाँ पे बता रखा है। Then find out the angle with horizontal at which bullet should go. Then find out the angle with horizontal at which bullet should go. ये आपका क्वेश्चन है। तो क्या क्या दे दिया है यहाँ पे आपको, रेंज दे दी 7 मीटर्स, यहाँ पे आपको एक्स और वाई भी दे रखे हैं, यू भी दे रखा है, थीटा पूछा गया है। तो दोनों तरीके से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। आप चाहो तो अपने इक्वेशन ये वाली यूज कर लो जो आपने इक्वेशन शुरू में लिखी हुई है, this equation. आप चाहें तो अपने ये वाली इक्वेशन यूज कर सकते हैं। इसमें थीटा आपको मिल जाएगा, एक्स दे रखा है, वाई दे रखा है, यू दे रखा है, जी अपने को पता होता है। या फिर रेंज का केस है ना, तो सीधा सीधा ये वाला यूज कर लेते हैं, बड़ी आसान से प्यारी सी इक्वेशन है, छोटी सी इक्वेशन है, इसको यूज कर लेते हैं। एक्स दे रखा है, वाई दे रखा है, आर दे रखा है, थीटा पूछा गया है, यू की यहाँ कोई जरूरत ही नहीं है, तो इसको यूज करते हैं, y equal to x tan theta 1 minus x by r, तो y is equal to x tan theta One minus x by r. Put करो y, y कितना है, this is five metre, this is three metre, so y is five metres, x is three metre, tan theta calculate करना है, one minus x, x is three, r आपको दे रखा है सेवन, सॉल्व करते हैं तो five by three equal to tan theta, यहाँ से सॉल्व करेंगे तो आएगा फोर बाई सेवन, यहाँ से टेन थीटा आपको मिल जाएगा five into seven by four into three, thirty five by twelve, this is tan theta. और थीटा को लिखने का तरीका होता है, मैंने आपको पहले ही बताया था, इसे लिखते हैं tan inverse thirty five by twelve. ये थीटा को लिखने का तरीका होता है, इसे बोलते हैं tan inverse, tan inverse thirty five by twelve. This is not one by ten, इसको ये मत समझना this is not ten की पावर माइनस वन, ऐसा नहीं है। अगर टेन की पावर माइनस वन लिखना होगा ना तो मैं लिखूँगा टेन थीटा या की पावर माइनस वन, मैं ऐसा लिखूँगा, this is equal to one by tan theta. इस बात को ध्यान रखना। अगर ये ऐसा लिखा है ना, this is tan inverse theta, this is not equal to one by tan theta, ये गलत है, ठीक है। अगर पावर माइनस वन लगानी है तो पूरे पे लगाऊँगा, उसको आप लिख सकते हो वन बाई टेन थीटा, उसमें कोई गलत नहीं है। लेकिन अगर ऐसा लिखा है टेन इनवर्स, इसे क्या पढ़ते हैं, tan inverse, this is tan theta. तो ये आपका आंसर आ जाएगा, this angle equal to tan inverse thirty five by twelve, ये आपका आंसर आ गया। तो ऐसे क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। तो जो ट्रेजेक्टरी इक्वेशंस हैं वो ट्रेजेक्टरी इक्वेशंस आपको ध्यान रखनी है, उस पर बेस्ड क्वेश्चन करना भी अब आपको आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर अच्छे से?
Yes sir.
Okay, बाकी लोग भी ठीक है, कृपा,
Yes sir.
Okay अर्पित, चलिए ठीक है। तो I guess अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आपने कर लिए हैं काफी सारे। एक क्वेश्चन और देखते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या करें, मैंने आपको पहले ही बताया था कि क्वेश्चन प्रैक्टिस ही आपको फिजिक्स में पार लगा सकती है। जितनी ज्यादा आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे उतनी ही आपके चांसेस कम हो जाएँगे कि आप वहाँ पे कोई क्वेश्चन गलत करें या मिस करें। Question practice is the key, इस बात को ध्यान रखिएगा आप। जितने ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि फिजिक्स में क्या फर्क पड़ता है ना क्वेश्चन प्रैक्टिस करने का, फिजिक्स में आती है लैंग्वेज, क्वेश्चन समझना is one of the most important task physics के केस में। तो आप जब बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं ना, तो आप हर क्वेश्चन की लैंग्वेज पढ़ते हैं, हर क्वेश्चन की लैंग्वेज पढ़ते हैं, तो आप उसी तरीके से अपने माइंड को डेवलप करते हैं, तो एग्जाम में जाके आपको दिक्कत नहीं होती फिर। तो जब तक आप क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करेंगे, आप कॉन्सेप्ट समझ जाएँगे, कोई दिक्कत नहीं है, कॉन्सेप्ट सब समझ में आ रहे होंगे, फॉर्मूला भी आप याद कर लोगे, लेकिन जब तक क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करोगे आप उस लैंग्वेज को इंटरप्रेट नहीं कर पाओगे कि भैया पूछा क्या है और करना क्या है, और वो नहीं समझे तो आपके कॉन्सेप्ट समझने का कोई फायदा नहीं।
आप वहाँ पे उसको अप्लाई नहीं कर पाएँगे, आप वहाँ पे उसको रिजल्ट में नहीं दिखा पाएँगे। तो question practice is the key in physics, ये बात हमेशा ध्यान रखिएगा। जितना ही प्रैक्टिस कर सकते हैं उतने कीजिए। आपके पास आपके वीएमसी के मॉड्यूल्स हैं, उनसे चैप्टर उठाइए, अपन MOTION IN 1D कर चुके हैं, सारे क्वेश्चंस उसके देखिए। जो नहीं आ रहे हैं वो मुझे डाउट में भेजो, आप मुझे व्हाट्सएप करो, मैं आपको सॉल्व करके भेजूँगा वो। आप चाहेंगे तो अपन उसका ऑडियो मैं आपको भेज दूँगा, मैं आपको वीडियो में समझा दूँगा, जैसे भी, पर आप करो और मुझे डाउट्स भेजो। क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करोगे तो नहीं हो पाएगा, पहले ही बता देता हूँ आपको। चलिए एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया, देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। If a particle is thrown at 20 meter per second, ठीक है, बात समझ में आती है कि इनिशियल स्पीड 20 मीटर पर सेकंड है। At an angle 60 degree with horizontal, theta दे दिया 60 डिग्रीज, ये भी बात क्लियर है। Then find out the velocity of the particle, find out the velocity of the particle, velocity मतलब वेक्टर की बात हो रही है। When it is at a height of 2 meters, कब? When it is at a height of 2 meters, जब ये 2 मीटर्स की हाइट पे है इसकी वेलोसिटी बताइए, ये आपका क्वेश्चन है। तो भैया ऐसा कुछ सिचुएशन है, यहाँ से प्रोजेक्शन किया गया, ये ऐसा कि यहाँ के गिरेगा, यहाँ के गिरेगा, तो बीच में किसी पोजीशन पे इसकी हाइट होगी 2 मीटर्स और यहाँ भी इसकी हाइट होगी 2 मीटर्स। तो ऐसे दो लोकेशंस आएँगे जब ये 2 मीटर्स की हाइट पे होगा। इस टाइम पे अपने से पूछा गया है। आप चाहो तो इसका पहले एच मैक्स कैलकुलेट कर लो। एच मैक्स क्या होता है? U square sine square theta by two g. देख लेते हैं वैल्यू कितनी आती है। 20 स्क्वायर साइन 60 का स्क्वायर बाई 20, 20 से 20 कैंसिल, 20 into sine 60, sine 60 is root three by two, इसका स्क्वायर करोगे थ्री बाई फोर, ये मिलता है आपको, अ, 15 मीटर्स। तो एच मैक्स आपको मिल रहा है 15 मीटर्स, मतलब जो इसकी मैक्सिमम हाइट जाएगी ना वो 15 मीटर्स तक जाएगी। और आपसे वेलोसिटी पूछिए जब ये 2 मीटर्स की हाइट पे है, तो हाँ बिल्कुल ये 2 मीटर की हाइट को दो बार क्रॉस करेगा, एक बार ऊपर जाते हुए एक बार वापस नीचे आते हुए, दो बार ये इस हाइट को क्रॉस करेगा। तो यहाँ पे आपकी वेलोसिटी, यहाँ पे वेलोसिटीज पूछी गई है। अब अपन जानते हैं एक बात, वो एक बात क्या है कि इसकी जो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है वो कभी चेंज नहीं होती, वो हमेशा सेम रहती है। तो किसी भी पोजीशन पे पूछ ले, किसी भी टाइम पे पूछ ले, vx equal to ux equal to u cos theta, ये तो हमेशा रहने वाला है, ठीक है। नैन्सी म्यूट करो।
नैन्सी म्यूट कर लो। This is initial speed u, this is angle theta. U आपको दे रखा है 20, एंगल दे रखा है 60। सो इनिशियल स्पीड अपने को पता है, दिस इज 20, cos 60, cos 60 is half, ये मिल जाएगा 10। तो vx तो दिस इज ऑलवेज 10, इसमें कोई, इसमें अपने को दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके, अब बात करते हैं वर्टिकल वेलोसिटी की, vy की। तो vy निकाल लेते हैं, इसमें भी कौन सी बड़ी बात है। Vy देखते हैं, अपने को पता है इनिशियल स्पीड जो x डायरेक्शन में है वो है u sin theta, एक्सेलरेशन जो है वो है माइनस जी, डिस्प्लेसमेंट y डायरेक्शन में, सॉरी ये सब y डायरेक्शन की बात अपन कर रहे हैं। डिस्प्लेसमेंट y डायरेक्शन में इसने बोल रखा है कि 2 मीटर के हाइट पे बताओ, तो डिस्प्लेसमेंट 2 मीटर है। ये सारी चीजें पता हैं, ये निकालना है। फॉर्मूला दिख रहा है v square equal to U square plus two S, this is the formula जो हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो v y square equal to U y square, this is u sine theta, u दे रखा है, अ, नैन्सी, नैन्सी म्यूट करो। चलिए, तो बस यहाँ से अपने को अपना फाइनल आंसर बताना है। U आपको दे रखा है 20 के बराबर, साइन और थीटा आपको कितना दे रखा है 60 degree, sine 60 degree, this is 20 into root three by two, ten root three. Values यहाँ पुट करो, अपना आंसर बताओ। टेन रूट थ्री का square plus two, this is minus ten, this is two, यहाँ से आपको वी वाई मिल जाएगा, plus minus root of this all thing, this is, uh, 300।
minus forty, तो this is plus minus root two sixty. This is your v velocity. मैंने यहाँ प्लस माइनस लगाया है। प्लस माइनस का मतलब होता है कि आप चाहे ये पॉजिटिव वैल्यू लेके चलो चाहे नेगेटिव वैल्यू लेके चलो, स्क्वायर करोगे तो आंसर सेम ही मिलने वाला है, कोई दिक्कत नहीं है। इसलिए जब भी स्क्वायर हटाते हैं तो एक प्लस माइनस साइन यहाँ पे लगा देते हैं। तो प्लस माइनस का यहाँ मतलब क्या हो गया, यहाँ दो मतलब हो गया कि जब ये ऊपर जा रहा है तो इसकी v velocity, y velocity positive है, जब ये यहाँ आ रहा है तो वाई वेलोसिटी नेगेटिव है। ठीक है, हमारे पास दो आंसर हैं भी, दो पोजीशंस पे इसकी वेलोसिटी मिल सकती है, एक यहाँ पे एक यहाँ पे। तो जब पॉजिटिव साइन ले रहे हैं तो ऊपर की तरफ, नेगेटिव साइन ले रहे हैं तो ये वाली वेलोसिटी। तो आपके पास जो फाइनल आंसर आ जाएगा वेलोसिटी का, this velocity can be given as v x i cap plus v y j cap. तो वी एक्स आपने कैलकुलेट किया था, v x was ten, v x was ten, put कर लेते हैं ten i cap plus minus root two sixty j cap. ये आपके फाइनल आंसर हो जाएंगे फॉर द वेलोसिटी। ओके, तो ऐसे दुनिया भर के क्वेश्चंस आप, आप कर सकते हैं। बहुत सारे इसमें हमने टाइप ऑफ क्वेश्चंस कर लिए हैं। आ, कुछ क्वेश्चंस अब हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे और साथ में बात करेंगे कि अगर एक प्रोजेक्शन को इंक्लाइन प्लेन से किया जाए तो प्रोजेक्टाइल मोशन कैसा होगा। जैसे अगर यहाँ पे एक इंक्लाइन प्लेन है, इस तरीके का प्लेन है, स्लोप है, ऊपर से आप एक किसी को फेंकते हैं तो अब इसका जो प्रोजेक्टाइल मोशन होगा वो कैसा होगा, इस बारे में अपन अब बात करेंगे नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, तो चलिए आज की क्लास यहाँ खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। ध्यान रखिए अपना, तब तक के लिए बाय बाय।